आजाद हिंदुस्तान लाइव सच के सार मिलावट खोरी अवेश चराथ चोरी गुंडों के विरुद धार जिले में अभियान चलाया चा रहा है पुलिस अदिक्षक धार श्री आदित्य प्रताप सिंग के पालन में अतरिक पुलिस अदिक्षक श्री देवेंदर पाटिदार SDO 3 मनावर श्री धीरच बबर के मांग दशन में थाना प्रभारी मनावर श्री ब्रिजेश कुमार मालविया के नित्रुत में चौकी प्रभारी सिंगाना उपने रिक्षक अभिश्यक जादों को करिवाई हित्व लगाया गया दिनांग 21 जून 2021 को फर्यादि और उनके साथ ही सिंगाना गैरच पर अपनी गारी का काम करवा रहे थे तभी एक सफेद कार में चार वेक्ति आये फर्यादि और उसके दो साथियों के साथ गाली गुपता कर हाथ मुखको और लोहे की टॉमे से मार पीट कर दो वेक्ति का अपरहन कर अपनी कार में डाल कर साथ ले गए पर्यादि की रिपोर्ट पर अपरात क्रमान 537 बटे 21 धारा 365, 294, 323, 506, 34 भाति दंड विधान का अपरात पंजीबत कर विवेचना में लिया गया उक्त गटना के समद में श्रीमान पुलिसादिक्षक महदे, श्रीमान अतरिक्षक महदे से मार्गदर्शन प्राप्त कर तुरित कारिवाई करते हुए श्रीमान SDO, टी मनावर, श्री धीरच, बबबर, थाना प्रभारी मनावर, श्री ब्रजिश कुमार मालवी द्वारा गटित कर कारिवाई करते हुए दिनांग 20, जून 2021 को अपरताओं को दस्तयाब किया गया और दिनांग 21, जून 2021 को आरूपी जितेंदर पिता सिकर्दार जाती बलाई उम्र 23 साल निवासी ग्राम अंजनी कोट और इसके साथी को गरफतार किया गया जिस पर SDO, टी मनावर, श्रीद धीरच बबर के मांग दर्शन में थाना प्रभारी मनावर, श्रीब रिजश कुमार मालविया, चोकी प्रभारी सिंगाना उपने रिक्षक अभिशेग जाधव, त्वरित कारिवाई करते हुए प्रताओं को दस्तयाब किया, दो आरूपियों को गिरफतार किया ग प्राकेश सानिक हरी का विशेश योगदान रहा, मनावर से कौशिक पंड़त के रिपोर्ट इसके साथ में इसके साथ जो लूट की गतना फर्यादी के साथ की गई थी, इसमें दो आरूपियों के गरफतार किया, जिसमें जीतेन बलाई है और एक उसका अन्य एक साती है, और इसमें भी इन्वेस्टिकेशन जा रही है, संभात इसमें और कई लोगों के नाम होने के स अम्यों